नमस्कार, प्रणाम सभी दोस्तों को, सभी मित्र साथियों को। और मैं जो ये लाइव आया हूँ, आज का जो मेरा बात है उस बात का सीधा सा बात मैं बोल सकता हूँ कि उस बात का गाने चलने नहीं चलने, गाने हिट फ्लॉप से या गीत के व्यू के लिए या नहीं व्यू के लिए ये विषय नहीं है। लेकिन ये विषय इस विषय पर जरूर है कि Bhojpuri भाषा और Bhojpuri गीत संगीत के जो दर्शक हैं उनका एक बहुत बड़ा योगदान होता है Bhojpuri गीत संगीत के चलने में, उसके बड़े होने में, उसका बड़ा सुपर डुपर हिट होने में। और वो जबकि कतई उनकी कहीं गलती नहीं है। लेकिन दुनिया में तमाम भाषाएं हैं, तमाम भाषाओं में गीत संगीत चल रहा है, सिनेमा चल रहा है, उद्योग चल रहा है। एक Bhojpuri ही ऐसा भाषा बन गया है जिसमें कि हजारों हजार कलाकार हैं, कुछ अच्छे गाते हैं, जैसे भी गाते हैं, जो जैसे काम करता है। लेकिन किसी भी गीत को अगर अच्छे गीत भी आप लाते हैं मार्केट में, अगर अच्छे वीडियो सॉन्ग शूट करके लाते हैं, अच्छे गीत लाते हैं, फिर भी ये पहला इंडस्ट्रीज है जहां पे कि आपको बढ़ावा देने से ज्यादा आपको मानसिक तरह का परेशानी किया जाता है, आपके गानों के साथ छेड़छाड़ किया जाता है। अभी मेरा हाल ही में रिलीज हुआ तीन दिन पहले गाना बलफ, बलफ एक गाना आया है सारेगामा हम Bhojpuri से, जो कि आप सब आप सब जानते हैं, वो गाना आया है। वो तो भाग्य अच्छा था उस गाने का कि वो गाना सारेगामा हम Bhojpuri से रिलीज हुआ था बलफ, वरना अगर किसी दूसरे चैनल से होता तो पता नहीं वो गीत तो अब तक पता नहीं कहां जाता, क्योंकि उस गीत पे इतना ज्यादा फेक स्ट्राइक, इतना ज्यादा आ, पता नहीं अंड बंड क्या क्या कितना मेल वेल किया गया, और इसलिए किया गया कि वो गाना ही बहुत अच्छा है और उस गाने का वीडियो भी बहुत अच्छा शूट हुआ है। वो तो धन्यवाद है सारेगामा की लीगल टीम को, जिन्होंने लगातार 18-19 घंटे गूगल के साथ लगातार वार्तालाप करते रह गए और उन्होंने इस चीज को डिनाई किया कि नहीं, हमारे गाने जो हैं उसका एक लेवल अलग है। दुख इस बात का है कि जिनको हम बहुत प्यार करते हैं, जिनके लिए हम दिन रात मेहनत करते हैं, जिनके लिए न जाने हम अपने कितने त्योहार, कितने आ, बहुत कुछ छोड़ देते हैं, हम दिन रात एक कलाकार के तौर पे सिर्फ मेहनत करते हैं कि हमारे, और वो दर्शक भी जो कि बेचारे निस्वार्थ बहुत सच्चे हैं, लेकिन एक Bhojpuri इंडस्ट्री जी है कि इसमें बात होता है कि बस चंद ही कलाकार हैं, चंद ही कलाकार हैं, जबकि आप अच्छे से अच्छा गाना गा दीजिए, उसका ना कुछ प्रमोशन होगा, ना उस पर कोई बात करता है। एक तो ऐसी इंडस्ट्री में हम काम कर रहे हैं जहां हर व्यक्ति के हर हर सिस्टम पे अपने पांच पांच चापलूस रेडी हैं, हर लोग न्यूज बनाने वाले रेडी हैं, हर लोग बकबक करने वाले रेडी हैं, जबकि इस इंडस्ट्री में करोड़ों कलाकार अच्छा गाते हैं। ये हमको भी पता है कि अच्छा गाते हैं, अच्छे गीत संगीत गाते हैं। खाली झूठों के बवंडरबाजी बकबकबाजी लोग करते हैं कि Bhojpuri भाषा को आगे बढ़ाना है, Bhojpuri भाषा को आगे बढ़ाना है। और Bhojpuri में कितना भी कलाकार कोई अच्छा गा दे, पहला ये भाषा है जिसमें कि टैलेंट नहीं चलता है। ये पहला भोजपुरी संगीत है जिसमें अच्छे गीत आ जाए तो उसके गीत को नहीं सुना जाएगा, अच्छे गीत आ जाए उसके बारे में कोई बोलेगा नहीं। लेकिन सिर्फ ड्रामेबाजी और चापलूसबाजी से ये पूरी इंडस्ट्री घिरी हुई है। उसके बाद करोड़ों दर्शक का दोष नहीं है, लेकिन जो लोग बंद कमरा में बैठ के ये स्ट्राइक स्ट्राइक खेल रहे हैं गानों पे, गानों के ऊपर जो अब बलफ गाना हमको कहीं से लगा ही नहीं। सारे गामा हम Bhojpuri का ट्यून था, सारे गामा हम Bhojpuri का गाना था, उसी कंपनी के लिए हम लोगों ने बहुत ही बेहतरीन गाना गाया। अच्छा ये अच्छा ये हुआ, देखिए आप सबके आशीर्वाद से, कि बलफ गाना इतना कुछ करने के बावजूद कंपनी ने जो स्टैंड लिया और कंपनी ने जो तरीका दिखाया, जो सारे गामा हम Bhojpuri के जो हेड हैं बद्रीनाथ झा जी, उन्होंने जिस हिसाब से उसको कंटिन्यू अपना हार्ड वर्किंग किए, उसका देन है। और ये देखिए लीला कि कभी भी गीत संगीत में एक भी दर्शक का दोष नहीं होता है। जब भी Bhojpuri के गाने या Bhojpuri के कलाकार या Bhojpuri भाषा में जब भी कुछ भी चीजें होती है, लोग बोलते हैं ना कि कलाकार व्यू बनाने के लिए आज नहीं, हमको तो कतई शौक नहीं है कि हम लाइव में आके ना अपनी परेशानी रोज रोज आपसे बोलते रहें। लेकिन जब टॉर्चरिंग की हद हो जाती है, हम पिछले राजा जाइना बहरिया को ऐसे ही टॉर्चर किया गया, राजा जवान तू तो लड़का ऐसे ही टॉर्चर किया गया, कमर मुझके, मतलब तमाम गीत को पता नहीं राकेश मिश्रा से प्रॉब्लम कुछ कलाकारों को है या वो सेटिंग बाजों को है जो बंद कमरा में सब कुछ खेला खेल रहे हैं और उनको लगता है कि हमको पता कुछ भी नहीं है। ऐसा नहीं है भाई साहब, हमको पता है, हमारे पास चीजें भी आई हैं, लेकिन सच आपको बोलूं ना कि हम कलाकार हैं, हम जिंदगी के अंतिम सांस तक भी प्रयास नहीं करेंगे ना कि हम कोई बात आपसे जद्दोजहद करें, बस हम रिक्वेस्ट ही करेंगे। हम लाइफ में कभी भी आपसे आके ना बहुत तामा तामी नहीं करेंगे, हम रिक्वेस्ट ही करेंगे, क्योंकि हम कलाकार हैं, हमारा दोस्त यही है, कलाकार हैं। दूसरा में कि एक राकेश मिश्रा ही कलाकार है जिसको ना हम कभी नहीं बोलते हैं, हम किसी आ, कास्ट धर्म चीजों पे बात भी नहीं करते हैं। लेकिन अब मुझे समझ में आ रहा है कि राकेश मिश्रा को हद से ज्यादा परेशान क्यों किया जा रहा है। दो साल में न जाने आपने मेरे पचास से साठ गानों को टॉर्चर किया। मैं हर दिन ये सोच के लाइफ में नहीं बोलता रहा कि नहीं बोलूंगा, नहीं बोलूंगा, नहीं बोलूंगा, नहीं बोलूंगा, नहीं बोलूंगा।
लेकिन आपने फिर से एक बार ऐसा महसूस करा दिया कि ठीक है यार, एक बार, दो बार, दस बार, बीस बार, तीस बार, पचास बार, आप खुद बताइए, आप अपने मन से पूछिए कि क्या आपके किए हुए मेहनत पे कोई पानी फेर दे तो आपको अच्छा लगता है? जो भी लोग इस तरह की घटनाएं करते हैं, एक कलाकार के तौर पे मैं सोशल मीडिया पे दुखी होके बोल रहा हूं कि क्या आपका मेहनत किया हुआ, आपकी नौकरी लग रही, कोई आपका नौकरी छुड़ा दे, कितना गंदा लगेगा आपको। हम लोग कलाकारी के अलावा कुछ दूसरा काम नहीं करते हैं भाई, हमारा भी परिवार इसी पे है और ये मनोरंजन है। वो करोड़ों लोग जो सुन रहे हैं, कल उन आपके एक आपके एक हरकत से, आपके एक नौटंकी से, आपके एक बंद कमरे में ड्रामा करने से वो लाखों करोड़ों लोग तक, तक वो गाना नहीं पहुंचता है। वो गाना अच्छे होते हुए भी दर्शकों के बीच में नहीं पहुंचता है। इसलिए नहीं पहुंचता है कि आप उसको बीस बार आ, क्लेम करके पता नहीं क्या क्या, ये तो गूगल कितना नौटंकी हमनी के पता नहीं है। हमनी के जब गाना बजाना शुरू भई रहे तो ये सब ड्रामे ना रहे, ओकरे तो कैसेट लागत रहे, बाजत रहे, जेकरा में क्वालिटी रहे वो बाजत रहे। अब भाई भोजपुरी संगीत में इतना ड्रामा आ गई, जात पात दुनिया जहान नाम के हिसाब से सर्चिंग मारो, फलाना के चापलूस, फलाना के चापलूस, चिलाना के चापलूस। पहले कहाँ था इस इंडस्ट्री में यार? आज से दस साल पहले वो बजता था जिसके गाने अच्छे होते थे, जिनके गानों में दम होता था। अब तो क्या है कि गाना अच्छा भी है तो दस गो रिपोर्ट मार दा, गाना वही दिन ठंडा हो जाए, क्या हो जाएगा? मैं बार बार बोलता हूं कि हम जिंदगी भर आपसे रिक्वेस्ट ही करेंगे, हम अभी भी बोल रहे हैं, लेकिन आप मेरी एक गलती बताइए कि हाँ राकेश मिश्रा आप कलाकार बुरे हैं, आपने कभी हम लोगों के लिए मदद के लिए नहीं खड़े होके, आपको गाना ठीक है, हमको गाना नहीं गाता गा, मुझे गाना नहीं गाने आता होगा, हो सकता है, बट ऐसा तो नहीं है कि सौ गाने में हम सारे के सारे गाना खराब ही गा देते होंगे, ऐसा तो है नहीं। लेकिन आपने एक गाना, दो गाना, तीन गाना, चार गाना, पांच गाना, दस गाना, यार दो साल से आप लोग का मैं टॉर्चरिंग सह रहा हूं और मैं किसी को नहीं बोल रहा हूं, यहां तक कि अपने परिवार में नहीं बोलता हूं किसी को। हर लोग पूछता है कि ये गाना अच्छा था क्यों नहीं चला, ये गाना अच्छा था क्यों नहीं चला। आप राकेश मिश्रा ऑफिशियल चैनल मैंने खोला, उस चैनल को भी बहुत ज्यादा डिस्टर्ब किए, हमने एक शब्द नहीं बोला। इसलिए नहीं बोला कि फैमिली में भी लोग पूछते हैं, हमारे हमारे भी दोस्त मित्र साथी बोलते हैं कि यार इतना सुंदर गाना गा देते हो, गाना इतना अच्छा होता है, फिर गाने लोग तक क्यों नहीं पहुंचते हैं? इसलिए नहीं पहुंचते हैं क्योंकि सबकी एक ही चाहत है, सबकी, वो सबकी बोल रहा हूं, वो सब सब लोगों को जो पर्सनली राकेश मिश्रा को पिछले न जाने कितने टाइम से सपना देख रहे हैं टारगेट करने के लिए कि राकेश मिश्रा या तो इंडस्ट्री से चले जाए, या तो राकेश मिश्रा को इतना परेशान कर दो कि वो गाना बजाना ही छोड़ दें। उससे क्या हो जाएगा? मुझे ये बताइए कि उससे क्या हो जाएगा?
हमारी गलती यही है कि हम बिना जात पात पूछे Bihar में किसी को परेशानी होता है तो हम हम दो पैसा डाल के और लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं। उसमें भी आप लोगों ने मुझे टॉर्चर किया, मदद करना भी मैंने बंद कर दिया, मैं बोल के बंद कर दिया कि अब मैं इन सब बीचों में नहीं आऊंगा, क्योंकि यहां पे ना सारे लोग, ये अकेला भोजपुरी इंडस्ट्रीज है जिसमें ना 80 परसेंट चापलूसी में इंडस्ट्रीज घिरी हुई है। फलाना भैया का खुश करा, फलाना भैया खुश करा, और नीचे 200 कलाकार अच्छा गीत गाते हैं। हिम्मत है कभी बोलने का, कभी पूछने का, सुनने का? और दर्शकों में कोई गाना अगर चला गया, हिट हो गया, तो उस पर बाउंडर शुरू हो जाता है। अरे भाई, बलफ गाना आप जाके सुनो, देखो, मैं करोड़ों सुनने वाले से बोल रहा हूं कि सारे गाना हम Bhojpuri पे गाना आया है ना बलफ, जिसको आप चाह रहे हो कि नहीं चले, आप उस गाने को देखो। आप मुझे नौ लखा मंगा दे रहे, मैंने गाना गाया, आप उस गाने को देखो, लाखों लाख रुपया कंपनी लगा के इसलिए मेहनत कर रहा है कि Bhojpuri भाषा आगे बढ़े। और कुछ कुछ तीन चार चमन है ना जो इसलिए मेहनत कर रहे हैं कि बस कलाकार को किस तरह, और अकेला भाषा है जिसमें कि कलाकार को टॉर्चर किया जाता है, Bhojpuri भाषा। और बैठ बैठ के पता नहीं कौन कहां बैठा है, ग्रुप बना के बैठ गया है, गाना नहीं चलने दे रहा है। ठीक है, नहीं चलने देना है, लेकिन अपने आप से पूछो कि आप मेहनत करते हो और आपका मेहनत किया हुआ कोई खराब कर देगा तो कैसा लगेगा? आप ये करोड़ों लोग जो सुनते हैं, इनकी तो गलती है नहीं, ये तो बेचारे श्रोता को तो हमेशा बोला जाता है कि ये बहुत सच्चे होते हैं, इनको तो बेचारे कुछ पता ही नहीं है, इनको तो बस ये ये तो बेचारे ये मैसेज करके पूछते हैं कि भैया आपका कोई गाना नहीं आ रहा है क्या, जबकि गाना हर दो दिन पे आ रहा है। अब उन श्रोता को हम क्या बताएं कि हमारे सारे गानों को दबाया जा रहा है, हमारे सारे गाने पर टारगेट किया जा रहा है, हमारे कुछ प्यार करने वाले लोग हैं जो एक टीम वर्क में काम कर रहे हैं। हम चाह हम भी चाहें ना तो हम साइबर का सहायता ले सकते हैं, लेकिन हम फिर बोल रहे हैं कि हम कलाकार हैं, हमने कभी ना किसी को जो मुझे नहीं चाहता है उसको भी हम जिंदगी में परेशान नहीं करना चाहते हैं। शायद मेरी तकलीफ आप लोग समझ जाते हैं ना, तो आप लोग को फील हो जाता है कि आप लोग परेशान कर रहे हैं, फिर भी हम साइबर का सहायता ले सकते हैं, हम जाके एक बार बोल सकते हैं कि इस तरह से लगातार मुझे टॉर्चरिंग किया जा रहा है, लेकिन हम नहीं बोल रहे हैं क्योंकि मैं इतना ही जानता हूं कि ठीक है, एक बार, दो बार, तीन बार हो सकता है अपने आप फील हो जाए। इतना भाषा है यार, बंगला है, साउथ है, देखो ना साउथ में एक से एक सुपरस्टार, एक आदमी स्टार है साउथ में, बीस गो स्टार हैं। वहां की जनता हर किसी को प्यार देती है, जिसके गाने में क्वालिटी हो, जिसके एक्टिंग में दम हो, जिसके काम में दम हो। हमारी इंडस्ट्री जैसी जात पात में इंडस्ट्री नहीं घुली मिली है।
और इस ड्रामा में इंडस्ट्री नहीं चल रही है कि इनको खुश करो, उनको खुश करो, उनके लिए ये कर दो, उनके लिए ये कर दो, बस अतने से हो जाएगा। बात बड़ी बड़ी सोशल मीडिया पे करते हो, आप लोगों को शर्म नहीं आता है कि भोजपुरी भाषा आगे होना चाहिए, भोजपुरी भाषा आगे होना चाहिए। और भोजपुरी भाषा के न जाने कितने कलाकार का जिंदगी रोज खराब करने पर लगे हैं लोग, एक टीम बना के, बस इसलिए कि वो टीम, अरे सबको पता है कि इंडस्ट्री में आठ गो यूट्यूबर हैं जो कि चापलूसी में बिजी हैं और आठ गो हैं तो नौटंकी में बिजी हैं। ये ये शरीफ इंडस्ट्री कहां से है? कोई किसी को नहीं बोलता है और कलाकार तो बेशक नहीं बोलता है। अगर वो रियली में सरस्वती का पुत्र और सरस्वती को मानता है तो कभी भी इस सब ड्रामा में नहीं पड़ेगा यार। अगर वो सरस्वती का पुत्र और सरस्वती को मानता होगा, अगर वो कलाकार होगा तो। आज सारे गामा हम Bhojpuri जितने भी महंगा वीडियो बनाता हो वो किस लिए बनाता है? भोजपुरी भाषा के बड़प्पन के लिए ना, ये भोजपुरी भाषा बड़ा हो, इसलिए तो नहीं बनाता है कि गाना रिलीज हो तो आप कंफर्म करके देखिएगा, अच्छा राकेश मिश्रा गाना रिलीज हुआ है आज तो गर्दा उड़ा देना है मार के एकदम रिपोर्ट। अरे काहे का रिपोर्ट भाई? आपको क्या लगता है कि एक राकेश मिश्रा को आप खत्म भी कर देंगे तो उससे क्या होगा? आपके घर में सोना चांदी हीरा मोती क्या मिल जाएगा? हाथ जोड़ता हूं महोदय, इस गंदे मानसिकता से बाहर निकलिए आप लोग। आप लोग का हम लोग दुश्मन नहीं हैं, हमें भी बढ़ाइएगा ना, हमें भी सपोर्ट कीजिएगा ना। किसी भी कलाकार के गीत अच्छे नहीं है तो मत सपोर्ट कीजिए, लेकिन गाने अच्छे हैं तो सपोर्ट कीजिएगा ना, तो न जाने किस दिन वो कलाकार आपके लिए कहां खड़ा हो जाए। हमको हो सकता है कि हम कुछ मिस किए होंगे, लेकिन जितने भी लोग हमको Bihar में या यूपी में कहीं से भी खास करके मैसेज किए हैं कि भैया यहां इस मदद के लिए खड़े हो जाइए, हम अपने तरफ से कभी भी ना किसी से जात पात नहीं पूछे हैं यार। हमको क्यों टारगेट करते हो बार बार? हमने आज तक कभी नहीं बोला कि राकेश मिश्रा हूं तो राकेश मिश्रा के लिए मुझे बहुत दुनिया भर का तमाशा झेलना पड़ता है। मैंने कभी नहीं बोला, क्योंकि मैं सबको ही लेके चलता हूं, मैं सबके लिए हूं। चिल्ला चिल्ला के बार बार बोलता हूं कि सभी सदस्य हैं, सब परिवार हैं, सभी परिवार हमारे सब परिवार हैं। आप सोचो कि आपका एक बार नौकरी कोई छुड़ा दे तो आपको कितना गंदा लगेगा। आप लगभग लगभग मुझे दो साल से लगातार डिस्टर्ब कर रहे हो। मैं आज लाचार होकर सोशल प्लेटफॉर्म पे यह बात मुझे बोलना पड़ा है। एक बार और बोला था मैं, क्योंकि मैं बर्दाश्त करते करते ना हद हो गया। मुझे नहीं चाहिए किसी की चापलूसी, मेरी न्यूज मत बनाओ, लेकिन कम से कम जो आ रहा है उसको जनता के बीच जाने तो दो, उसको सुनने तो दो।
ये जनता कम से कम जो इतनी भावुक होती है अपने कलाकार के लिए, जो रियल में श्रोता होते हैं, वो बिजनेसमैन को नहीं बोल रहा हूं, ये जो आप नौटंकी कर रहे हैं अपना ग्रुप बना बना, लेकिन जो रियल में जनता गाना सुनती है, जो भोली भाली जनता है, जो रियल में एकदम संगीत से प्रेम करते हैं, वो भोजपुरी कलाकार से प्रेम करते हैं। आप लोग यार बस इस बात के लिए खुश हो कि बंदा बोल नहीं रहा है, बंदा बोल नहीं रहा है, बंदा बोल नहीं रहा है, उसको इतना कर दो कि वो बाद में बोले। अरे ऐसे कैसे हो जाएगा भाई? आपके भी तो मां बाप होंगे, आपके भी तो परिवार होंगे। आपका कोई मेहनत किया हुआ पानी फेर दे तो आपको कितना गंदा लगेगा। जिस गाने पे आप स्ट्राइक मार रहे हैं उस गाने को बनाने में पांच से सात लाख रुपया लगा होगा। क्या करेगी कंपनी? यही ना करेगी कि कल राकेश मिश्रा के ऐसे ऐसे दस गाने और नहीं चलेंगे तो बोलेगी कि अब काम नहीं करेंगे। उससे आपके घर में चूल्हा डबल जरने लगेगा, आपके घर में सोना चांदी बनने लगेगा। मेरा सौभाग्य था कि मैं Bhojpuri में था, लेकिन जब से ये नौटंकी आया है ना, तब से मैं बोल रहा हूं कि अभाग्य मानता हूं कि जिस इंडस्ट्री में 200 सुपरस्टार होने चाहिए थे, वहां पे गिन चुन के कलाकार हैं, क्योंकि आप लोग जैसे लोगों के कारण छोटे कलाकार को बढ़ने नहीं देते हो, जो नाम बनाए हैं उनको भी बर्बाद करने में लगे हो। कहां से इंडस्ट्री ग्रोथ करेगा, कहां से बिजनेस आएगा? एक कलाकार के साथ सौ लोगों का परिवार चलता है। यह बात स्ट्राइक मारने वालों को और झूठा साचा क्लेम करने वालों को नहीं समझ में आएगा। राकेश मिश्रा का गाना ना हर दो दिन पर रिलीज होता है, लेकिन आप लोग की कृपा से किसी को पता ही नहीं होता है, किसी को पता होता है। तब जाके आप बोलते हो कि भैया हमसे लोग पूछते हैं गाना नहीं आ रहा है क्या? गाना तो इतना आ रहा है कि पूछो मत। हम कभी नहीं बोलते हैं मेरे भाई, हम सही बता रहे हैं। हम जो मेरे लिए इतना गंदा कर रहा है उसके लिए भी हम यही दुआ करते हैं कि नहीं, हम नहीं बोलेंगे, नहीं बोलेंगे, नहीं बोलेंगे। एक तो कोई अपनी बात सोशल मीडिया पे बोलो तो पांच सात को अनपढ़ गंवार कुछ होते हैं जो सोशल मीडिया पे हैं, ए व्यू बढ़ाने के लिए बोल दिए, अपने व्यूअर के लिए बोल। अरे तुम दर्द क्या जानोगे, तुमको दर्द क्या पता चलेगा। दिन रात जो धूप में खटता है, जो शूट करता है, जो स्टूडियो में रात भर गाता है, जो मेहनत करता है, उसको पता है, उसको उसके और उसके दर्शक का क्या कनेक्शन है, तुम क्या जानोगे। टीटी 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 यूट्यूब पे चार को वर्ड बोलने वाले क्या जानेंगे फीलिंग यार। पंकज त्रिपाठी जी का मैंने कभी लाइन सुना, मुझे बहुत अच्छा लगा। बोले कि सोशल मीडिया वाले क्या डिसीजन लगा देंगे कि कौन अच्छा और कौन बुरा और क्या सही गलत है। कुछ भी बोलो तो पर्सनल चीजों को जोड़ के उल्टा का पलटा बोलते हो, व्यूअर के लिए आ गए हैं इसलिए। अरे दर्द होता है यार।
संगीत और गीत एक बच्चे की तरह है, जब इसको नुकसान होता है ना तो बहुत दर्द होता है। ये आप लोग फीलिंग नहीं समझ पाओगे। और अकेला Bhojpuri इंडस्ट्रीज है, किसी भी इंडस्ट्रीज में इतना ड्रामा नहीं है, इतना नौटंकी नहीं है, इतना चिंता नहीं है, इतना घटियापन नहीं है, इतना टांग खींचने वाला तो मैटर ही नहीं है। यह पहला जगह है Bhojpuri भाषा जिसमें सपोर्ट के बदले विरोध का दिन रात लाइन लगा हुआ है। लेकिन मैं फिर बोल रहा हूं कि मुझे किसी चीज से मतलब नहीं होता है। मुझे कम से कम शांति से गीत संगीत मैं अगर कर रहा हूं, मुझे गीत संगीत के अलावा कुछ नहीं आता है भाई। मैं अपनी जिंदगी में दूसरा काम नहीं किया हूं, आना कर पाऊंगा, क्योंकि मेरे लिए मेरा सब कुछ मेरा संगीत ही है। आप लोग भी जो मुझे परेशान कर रहे हो ना, आप लोग भी मेरे परिवार ही हो, बस मैं समझता हूं, आप नहीं समझते हो मुझे। और मैं फिर बोल रहा हूं कि आप सारे गाना हम Bhojpuri पे जाके गाना देख लेना, बोलब आप गाना देख लेना, आपको कहें अगर अपने आप से नहीं आपको माफी मांगना पड़ा ना तो आप बोलना कि हमने एक अच्छे गीत को नहीं बढ़ने दिया। और ऐसा नहीं है कि उसका व्यू नहीं है, उसको सुनने वाले सुन ही रहे हैं, वो सत्रह अठारह लाख हो चुका है। लेकिन हां, इसलिए हुआ है कि उस कंपनी ने एट ए टाइम सारी चीजों को गूगल के साथ डिस्कस किया कि नहीं ये सब फेक है, ये सब गलत है। भाई प्लीज यार मत मत करिए ऐसा। आप लोग बार बार ये सोशल मीडिया पे आके ये सब बोलना उचित नहीं लगता है, अच्छा नहीं लगता है। मुझे तो बिल्कुल शौक नहीं है ये लाइव आने का रोज रोज, बिल्कुल शौक नहीं है। हम खुश रहते हैं कि आप लोग बस गाने को आशीर्वाद दीजिए, प्यार दीजिए, दुलार दीजिए, वही हमारे लिए जिंदगी का सबसे बड़ा संपत्ति है। प्लीज क्या मैं मत फीलिंग को समझिए आप लोग, नहीं तो एक दिन पता है ऐसे ही करके एक एक कलाकार आप लोग खो देंगे और तब आप लोग को एहसास होगा कि कितना गंदा होता है किसी के मेहनत पे रोज रोज टॉर्चरिंग करना। बहुत मेहनत लगता है भाई, बहुत मेहनत लगता है। बस किसी गाने को जब आप लोग क्या बोलूं, रियली में किसी गाने को जब वो टॉर्चरिंग टाइप का करते हैं ना आप लोग, तो लगता है जैसे कोई मतलब बच्चे को छेड़, बच्चे का जान ले रहा है, इस तरह से दर्द होता है। पंद्रह पंद्रह सत्रह सत्रह साल घामा में चेहरा सुखाए हैं भाई हम लोग, खपाए हैं, उम्र गुजर गया, समय बिताए हैं, ऐसे जबरदस्ती का कलाकारी नहीं करने बैठे हैं।
हाँ, वो बात और है कि हम लोग थोड़े से लकली नहीं है, या तो पब्लिक का बहुत ज्यादा सपोर्ट हमेशा नहीं मिल पाता है, या तो ड्रामा में फंस जाते हैं, नहीं तो ऐसा नहीं है। डिजर्व सब लोग करता है अपने अपने लेवल पर रहने के लिए। इनकी गलती नहीं है। ये जो करोड़ों सीधे साधे श्रोता है ना, इनको सुनने दीजिए, बस इतना ही हम बता रहे हैं। और मेरा आप लोगों से कोई शिकायत नहीं है। ये 40 करोड़, 35 करोड़, 30 करोड़ लोग हमारे परिवार हैं। ये जैसे हमें प्यार देंगे हम वैसे रहते हैं, हम कभी इनसे शिकायत नहीं होता है। लेकिन ये जो भी एक ग्रुपिंग आप लोग करके काम कर रहे हैं ना, ये ये गानों पे फेक मेल करना, फेक स्ट्राइक, प्लीज मत करिए, इसको बंद कर दीजिए प्लीज। अगर मेरी बातों से किसी को थोड़ी भी बुरी लगी होगी तो मैं क्षमा चाहता हूं, लेकिन मेरे फीलिंग को समझिए। जय माता दी।